ऐसा अक्सर होता है कि पुराने नोट या सिक्कों को दुकानदार लेने से मना कर देते हैं और कहते हैं कि ये अब चलता नहीं है ऐसा ही एक रुपे, दो रुपे और पाँच रुपे के नोट के साथ भी हो रहा है वैसे तो ये नोट अब बहुत कम लोगों के पास बचे हैं लेकिन जिन लोगों के पास हैं और वो इन्हें खर्च करना चाहते हैं तो व्यापारी आसानी से इन्हें लेते नहीं हैं ऐसे में आपको RBI से जुड़े नियम पता होने चाहिएं कि आखिर ये नोट चलन में हैं या नहीं या फिर अभी ये छपते हैं या नहीं तो हम आपको बताते हैं एक रुपे, दो रुपे और पांच रुपे के नोटों की कहानी फिलहाल Reserve Bank of India तस रुपे, बीस रुपे, पचास रुपे, सो रुपे, दो सो रुपे, पांच सो रुपे और दो हजार रुपे के नोट जारी कर रहा है इन नोटों को bank note कहा जाता है ये भारतिये Reserve Bank की तरफ से जारी किये जाते हैं रिजर्व बैंक की तरफ से अब 2 रुपे और 5 रुपे के नोट जारी नहीं किये जा रहे हैं। माना जा रहा है इन नोटों की छपाई इसलिए नहीं की जा रही क्योंकि आज के वक्त के हिसाब से इनकी जरूरत नहीं है। ऐसे में अगर आपके पास पहले से 2 रुपे और 5 रुपे का नोट है तो आपके लिए दिक्कत की बात नहीं है। इसमें 5 रुपे, 2 रुपे, 10 रुपे, 20 रुपे, 100 रुपे, 200 रुपे, 500 रुपे, 1,000 रुपे, 2,000 रुपे, 5,000 रुपे और 10,000 रुपे के नोट शामिल है। इसका विशेश अधिकार केंदर सरकार के पास होता है। भारतिय रिजर्व बैंक ने आज तक सबसे ज्यादा वैल्यू का नोट, 10,000 रुपे का नोट शापा था। जिसे 1938 में चापना शुरू किया गया था। हाला कि साल 1946 में इसे वापस ले लिया गया और फिर इसे अवैद करार दे दिया गया। साल 1954 में 10,000 रुपे का नोट फिर से शुरू किया गया था। और इसके बाद इन नोटों को 1978 में फिर से बंद कर दिया गया। इस खबर पर अपनी रायक कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। देश और दुनिया की तवाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें। TV9 भारतवर्ष।